अब जरा मुलाकात हो जाए उन लोगों से जो लोग की आस में बैठे हैं कि कोई आए। जरा मैं यहीं से बोल लूँ, आप लोग आशा में हैं, क्या लग रहा है आपको कि कोई नाव चाहिए या कुछ सहायता चाहिए? क्या नाव चाहिए? यहाँ पर बोर्ड लगा हुआ है मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना का, ये मुख्यमंत्री जी का कुछ संदेश नहीं पहुंचा क्या यहाँ तक? कुछ नहीं अभी तक।
यहाँ से यहाँ से यहाँ से सब डूबा हुआ है।
पाँच कित-, पाँच दिन का पानी, पाँच दिन हो गया पानी का।
हाँ लोग यहाँ देखिए वहाँ माल जाल सब थोड़ा उधर जाकर के देखिए दबाव में कितना पानी है।
लोग वास्तव में श्रीलंका रूपी गांव में रहते हैं, जो चारों बगल से पानी से घिरे हुए हैं, इनके घर में पानी है, वो लोग यहाँ खड़े हैं। आज पाँच दिन हो गया, कोई दाना पानी देने वाला सरकार आया?
कोई नहीं आया सर, कोई नहीं आया वोट हाँ हाँ आते आ जाते हैं।
वोट के समय आते हैं क्या कुछ लोग यहाँ पर? आ जाते हैं क्या? ये तो गांव बहुत दूर है, जंगल में है, तो तभी आ जाते हैं क्या वो लोग?
हाँ। नहीं नहीं वो लोग नहीं आते हैं।
वोट मांगने आ जाते हैं कि नहीं?
हाँ वोट मांगने आ जाते हैं।
वोट मांगने आते हैं या ना ऐसे करके आते हैं हाथ जोड़े हुए, लेकिन आज आप भूखे हैं तो कोई नहीं आ रहा।
हाँ वोट मांगने कोई नहीं आया।
इन लोगों को पहले कोई आते हैं पूछने के लिए कि आपका पानी आएगा तो नाव की व्यवस्था हो, या ऐसा कोई नहीं आते हैं? सही समझने की बात है। ये सत्ता का आपका प्रमाण आपको यहाँ पर मिलेगा। ये वो लोग हैं जिनके घरों में आप देख सकते हैं पानी है भरा हुआ, और ये पानी निश्चित है कि भरेगा। हर साल इस पानी का आना तय है, और ल-, यदि नहीं आ पाता है तो सरकार की संवेदना है, वो पहले से नहीं कोशिश करते हैं कि यहाँ तक हम पहले पहुँचें, पहले कम्युनिटी किचन का निर्माण करें और इनके लिए पहले से खाना का बंदोबस्त करें, पशु चारे का बंदोबस्त करें। जो चीज़ आप लोग युवा हैं, जरा कुछ कहेंगे क्या?
वो में सब घर में पानी
क्या मामला है कि लोग डूबते हैं? जब बोलिए बोलिए
पानी।
बोलिए भैया, आप लोग बोलना चाहेंगे कुछ? बोलो बोलो बोलो, घूमो इधर आइए, इधर घूमिए। क्या लग रहा है पानी आने की बात यहाँ तय रहती है कि पानी आएगा, तो पहले कुछ लोग, सरकारी लोग आते हैं पूछने के लिए कि पानी आएगा, पर व्यवस्था नहीं आता है।
जी। कोई नहीं आता, कोई नहीं आता है। नहीं।
अभी पशु चारे खाने का क्या व्यवस्था है लोगों का?
कुछ भी नहीं है सर, क्या करेंगे, कुछ भूसा बचा हुआ है वही खिला कर रोजगार करेंगे।
रोजगार वही करेंगे।
हाँ।
लेकिन जो संवेदनाएं आपदा के नाम पर तो सरकारी बहुत फंड आते हैं, उन लोगों के लिए कोई पहुंचने की जगह नहीं है। तो क्या कहेंगे, कम्युनिटी किचन वगैरह जो पूर्ववत चलना चाहिए या कैसे चलना चाहिए?
कोई पहुंचने की जगह।
अपने आप हर साल के नियुक्त होना चाहिए?
जी सर, होना चाहिए।
होना चाहिए। समझना है, सोचना है। ये पंचायत क्या है, कौन सा जगह है ये? अब बल्लभपुर एक पंचायत है, गांव महेंद्रपुर।
बलापुर एक पंचायत, महेंद्रपुर।
महेंद्रपुर गांव रास्ता तिरमोहानी से या गुप्ता बांध से दो तीन रास्ते आते हैं, लेकिन पानी का माध्यम वो है कि इनके चारों बगल, आपके गांव के चारों बगल अभी कहीं भी जाना है तो पानी में डूबना ही पड़ेगा, तैर कर जाना है।
चारों चारों तरफ पानी। जी। जी।
तो तैरने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। उसके लिए सबसे पहली आवश्यकता क्या है? नाव की।
ना।
जो नाव की नियुक्त नहीं होता है बाढ़ आने से पहले, नहीं होता है।
नहीं होता, नहीं होता।
अभी हुआ क्या, कुछ नाव चले?
नहीं।
अब तक नहीं चले हैं।
नहीं।
पाँच दिन से डूबे हुए लोग बता रहे हैं कि अब तक, अब तक नाव नहीं चले हैं। कुछ महिलाएं हैं, जरा जरा सुनिए। चाची लगै छै बीमार आर होबो तो अभी की उपाय होतै?
कोई उपाय नहीं गोर।
रहत माथा पर लए
अभी तनिक जगह जरूरत छै तोरा माथा दर्द हो रहलै हन गोड़ दर्द हो रहलै हन लेकिन जाइके कोई उपाय नहीं छै।
कोइ घरमे पानि घरमे पानि।
तनिक तोरा रास्ता सिर्फ ना घरमे पानी। जे जरूरत छै पानी तऽ एनाइ निश्चित रहै लेकिन जे जरूरत छै कि नाव होइके चाही कुछ खाना पानी होइके चाही ओ सबको कोई उपाय नहीं कोई उपाय नहीं।
चलू कोइ उपाय के कर
पटना से मैं बगल में तस्वीर दिखा दूंगा आपको पटना या बड़े शहरों से कुछ नाव चिन्हित करके डेकोरेट करके किस चिकित्सा उनको चिकित्सा देने के लिए जो लोग पानी में रह रहे हैं दिखाया गया है। अवलोकन हुआ है उद्घाटन हुआ है। जो लोग यहाँ डूबे हुए हैं उनको ये बात पता भी नहीं है। उनको ये बात पता भी नहीं है। छै पता? सरकार की कहलको हन कि नाव पर न हॉस्पिटल छोटका छोटका लगाए के आ भेजलकै हन। पहुँचलो तोरा लेगा?
कहाँ अयलै कहाँ?
नहीं।
नहि नहि। कुछ नहि हमरा भी।
जो तस्वीर दिख रहा है उसको तस्वीर तक ही मानिए। जो जमीनी हकीकत है वहाँ के लोग जो कह रहे हैं इतने लोग इस उम्र में कभी झूठ नहीं बोलेंगे। जो दर्द पीड़ित लोग हैं वो कभी झूठ नहीं बोलेंगे। उनकी बात को देख लीजिए और उस तस्वीर पर यकीन कर लीजिए। मतलब वन पंचायत का महेंद्रपुर गांव।
वन पंचायत महेंद्रपुर गांव।
आप इस क्षेत्र के जनप्रतिनिधि हैं क्या?
हाँ,
जरा आप अपने भाषा में बताएं हमें कि इस गांव के बारे में बल्लभपुर वन का जो महेंद्रपुर जो गांव है वो परिदृश्य के हिसाब से कैसा है, कैसा रहन सहन, कैसे लोग रह रहे हैं यहाँ?
यहाँ सब शिक्षित लोग हैं और विशेष करके बाढ़ के समय में इस गांव के चारों तरफ पानी आ जाता है।
चारों तरफ पानी आ जाता है, हर निश्चित है आएगा आएगा जी।
हर साल आता है पानी, निश्चित है आएगा ही आएगा। लेकिन सरकार बाढ़ आने से पहले कुछ नहीं सोचती है इस विषय में। अभी तो ऐसा हम देख रहे हैं जो बाढ़ आने के बाद भी सरकार का नहीं कोई नाम।
आप जरा रुके, आपने शिक्षित का नाम लिया, इस गांव एक शिक्षित गांव बता रहे हैं, तो शिक्षा के स्तर से इन लोगों ने अपनी अपनी मंजिल को पाए होंगे, कोई बहुत बड़े ऊंचे पद पर, ऐसा कोई भी
हाँ हाँ हाँ, इस गांव में कलेक्टर साहब हैं, एसपी साहब हैं, इस गांव में हैं, डीआईजी साहब हैं इस गांव में।
इस गांव में डीआईजी, इस गांव इस गांव के डीआईजी साहब हैं।
मटिहानी प्रखंड में ये सबसे शिक्षित गांव है महेंद्रपुर।
तो जरा मैं ये ना कह दूं कि जो लोग जो अपने गांव के लिए कुछ नहीं किया वो दुनिया के लिए क्या करेंगे? नौकरी तो नहीं कर रहे हैं सिर्फ वो अपनी।
नौकरी करते हैं, गांव से निकलने के बाद लोग के गांव से मोह माया भंग हो जाता है, वो लोग गांव पर उतना ध्यान नहीं दे पाते हैं।
जी
नहीं, बेईमान मत कहिए, वो नौकरी करते हैं, आपका कुछ नहीं लिए हैं।
जी जी जी
सीओ साहब के मुताबिक हमको जो लेटर दिए उसमें चार नाव महेंद्रपुर में लिखा हुआ है, लेकिन एक भी नाव महेंद्रपुर में नहीं चल रहा है।
जी।
नहीं कम्युनिटी किचन की व्यवस्था है, नहीं पशु चारा का कुछ व्यवस्था है। ये लोग अपने भगवान भाग भरोसे जी रहे हैं,
आप जनप्रतिनिधि हैं, जो आपदा नियंत्रण का जो कार्य है सरकार के द्वारा वो निरंतर चलते रहता है, सरकार पूर्ववत निरीक्षण करते रहता है, डीएम का, सीओ का आना जाना लगा रहता है।
चलते रहते हैं।
तो ये जब ऐसा सिचुएशन जिस समय पानी आता है उस समय ही क्यों विलुप्त हो जाते हैं वो? क्या पैसा बचाने का जुगाड़ तो नहीं है ये?
पैसे पर ही सरकार खाली कागज पर चल रहा है। अभी किचन शुरू करेगा, एक सौ लोग को खिलाएगा, पाँच हजार लोग को उसमें दस्तखत करके भरवाएगा। ये लुटेरा सरकार है।
लुटेरा सरकार मतलब वर्तमान बिहार सरकार की बात करें क्या?
हाँ। वर्तमान बिहार सरकार, हम दिल्लियों सरकार की बात कर रहे हैं।
मतलब टोटल सरकार तो नहीं करे, जो सरकार ऐसा सरकार ने जुगाड़ कर रखा है कि हम सौ को खिलाएंगे, हजार का रखेंगे जी।
टोटल ये सब साल इसी तरह करता है, ये पहला साल नहीं है, सब साल होता है। अभी ये आप देखिए चार गो नाव बोला महेंद्रपुर में है, अभी हम सीओ से बात किए, बोला चार नाव है महेंद्रपुर में, एक भी नाव नहीं है महेंद्रपुर में।
अधिकारियों में संवेदना की कमी, अधिकारियों में संवेदना की कमी। यदि उसने बोला चार नाव, आपको बोला आप जनप्रतिनिधि हैं, जिला परिषद हैं इस क्षेत्र के, वहाँ जिला परिषद संख्या पैंतीस के आप जिला परिषद हैं, और आपको कह दिया कि यहाँ पर नाव मौजूद है चार, चचा नाव छै की?
हाँ, पैंतीस। हम्म।
अधो नहि छै चारि गो गाड़ी हम एगो नहीं ना।
एको नाव नहीं।
ये
भैया लोग, बाबू लोग, बच्चा लोग देखे वो घूमे हो तो नाव अलो तोरा गाँव में हो।
नाव है उसमें दूध उध जाता है यहाँ से।
सरकारी नाव की बात करें, सरकार के द्वारा कैसे पता चला आपको?
सरकारी नाव पे दूध जाता है। पैसे देखते हैं तो
आपको देखने से नहीं होता है प्रमाण। सरकारी नाव का ठप्पा तो नहीं लगा हुआ है,
नहीं तो वो तो ठप्पा नहीं लगा हुआ है, लेकिन नाम तो जानते नहीं आप फलाना बाबू लिखाए हैं सरकारी नाव।
आप जानते हैं भैया? आपको बताया किसका किसका नाव है, ऐसा बोला?
चार गो नाव बोला है, छोटा छोटा नाव चार गो है, लेकिन अभी हमको।
जी
सरकारी नाव है कहाँ?
नमस्कार, आप देख रहे हैं BT News Bihar. बाढ़ आया हुआ है, लेकिन जो सरकार दिल्ली या पटना में बैठ के अपना योजना बनाए, उनके योजनाओं पर एक प्रश्न चिन्ह लग जाता है, आखिर में घूम करके वो सिफर हो जाता है। उसका कारण होता है कि आप वहां बैठे बैठे यहाँ के हकीकत को नहीं समझ सकते हैं। बाढ़ से पूर्व की योजना, उसके बाद की भी बहुत सारी योजनाएं हैं जो यहाँ के कुछ लोग बताना चाह रहे हैं। ये गोरगामा पंचायत का महेंद्रपुर ग्राम है, जो कि भारत में नहीं, बेगूसराय में बल्लभपुर एक का पंचायत है, जो बेगूसराय में मानचित्र पर ऐसा लगता है कि जैसे अभी आप देखेंगे हवाई सर्वेक्षण का आपको दिखाई देगा श्रीलंका जैसा है, जिसके चारों बगल से पानी घिरा हुआ है। और पानी गिरने के बाद इनकी विपदाएं क्या-क्या है। बाढ़ से पूर्व तो ये कुछ हो नहीं पाया, नाव की व्यवस्था नहीं हो पाई, बाद में क्या-क्या होना चाहिए जरा ये बताएं आप यहाँ के लोग, क्योंकि आपदा तब आती है, बीमारियां, हैजा जैसे बहुत सारी बीमारी बाद में आती है।
हाँ, सबसे पहले तो यहाँ पर, हाँ, सबसे पहले यहाँ पर ये क्लोरीन की टेबलेट, ये पैर में जो पकुआ लगता है उसकी दवा, सर्दी खांसी की दवा, भूसा में पानी चला गया है, मवेशी के खाने के लिए कम से कम सूखा चारा की व्यवस्था ये होना चाहिए।
जी बोलिए।
इमीडिएट नाव की व्यवस्था होनी चाहिए, जिससे कि गांव से लोग जो बांध पर जाते हैं वो उनके आवा, हाँ, आवागमन में सुविधा हो। भर डाँड़ पानी है, भर छाती पानी है और लोग निकल नहीं पाते। हमारे गांव की औरत बच्चे कंधा पर लेकर के लोग बाहर निकल रहे हैं। रोड टूटा हुआ है। नंबर एक, ये अभी बाढ़ के समय में, बाढ़ के बाद सब जगह सड़क टूट जाएगा और सड़क टूट गया है और टूटेगा और टूटेगा।
पिछले साल 2018 में जो सड़क टूटा हमारे गांव में उत्तर।
स्वास्थ्य से संबंधित भी बात कीजिए जरा सा। स्वास्थ्य से संबंधित इस वैश्विक महामारी कोरोना में सरकार के पोल नहीं, स्वास्थ्य कर्मियों के पोल खुले। उसमें वैश्विक महामारी एक हैजा भी हुआ करता था, हैजा भी वैश्विक महामारी था और उसकी जो उपज है वो सबसे ज़्यादा इन क्षेत्रों में होता है। जब जल का पानी निकल जाता है तब छोटे बच्चों में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है पानी पीने से या बहुत सारे दूषित कामों से। तो उसके लिए सरकार को क्या-क्या करना चाहिए? चचा इतने बुजुर्ग हो गए, बहुत सारे हैजा जाने रहो लोग उल्टी पैखाना दस्त होए लगे रहे, कोई उपाय नहीं, मर जाए रहे।
हम्म।
तब कुछ चीज करेलै उ ऐसने जगह पर न होइ छै, जब पानी चलि जैतै तब होलै।
तब कहाँ होतै?
तऽ सरकार को ध्यान दै छौ? रोज रोज हर साल पानी आबै छै जा।
के? आब हमे कहै छियौ ई नीतीश सरकार जे छै आइ हम आठ वर्ष ने हम सब लोग मरि रहलियै हँ।
जी हाँ। अच्छा।
ई सुननिहार कोइ नहि छै। ई नीतीश सरकार अपन वोट खातिर राजनीति करै छै कि जे शूद्र बात करै छै कि जे कुर्मी बात करै छै बोलहो।
हाँ। हाँ।
एकर नीतीशके काम छै कहियो एगो हमरा आदमी मिललै रहए ओ नीतीशके हम नीतीश कहि रहलियौ हँ जे व्यवस्था जब हमर मालिक छिकै हमर व्यवस्था करतै कि नहि?
हाँ। जी। हाँ। हेलीकॉप्टर से देखते के जाइ छौ से?
इहे इहे ठकनाइ भेलै।
हाँ।
तो छौ बुधगर हेलीकॉप्टर घुमि गेलहो आ हमे केना मरि रहलियै हन ओ हमे दुख जानै छियै।
अच्छा। हाँ।
हमे दुख जानै छियै जे हमे उघारे जे छियै देखै छहो हमरा खायके उपाय नहि छै। आ सरकार की कहै छै जे वहाँ पर ताल मिलबै।